तो भाइयों जैसे ही आप इंस्टाग्राम को ओपन करके अपनी प्रोफाइल पर आते होंगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके से यहाँ पर नोटिफिकेशन शो होती होगी जिस पर लिखा हुआ है share your profile card and यहाँ पर नीचे लिखा हुआ है your profile card makes it easy for other to learn about you and connect on Instagram and यहाँ पर नीचे लिखा हुआ है सी your profile card. तो भाइयों आखिरकार इस वाली नोटिफिकेशन का क्या मतलब है, आप इसका यूज कैसे करोगे, यदि आपको ये वाली नोटिफिकेशन अपनी प्रोफाइल से हटानी है तो फिर कैसे हटाओगे। आज की इस वीडियो में हम आपको इस share your profile card के बारे में बिल्कुल डिटेल से बताने वाले हैं। चलिए वीडियो करते हैं स्टार्ट और आपको बताते हैं। एंड यहाँ पर जो पहले यदि आपको ये नोटिफिकेशन शो होती थी एंड भाई यदि आपको ये नोटिफिकेशन नहीं शो होती है तो आखिरकार ये ऑप्शन कहाँ पर आपको देखने को मिलेगा, सब कुछ मैं आपको इस वीडियो में बता दूंगा। तो भाइयों सबसे पहले बात करते हैं कि जिन लोगों के पास ये वाला ऑप्शन आया हुआ था एंड यहाँ पर हट गया है किसी वजह से, तो सिंपली आपको वो ऑप्शन कैसे मिलेगा। उसके लिए भाइयों आपको इंस्टाग्राम को ओपन करना है। ओपन करने के बाद अपनी प्रोफाइल पर आ जाना है एंड भाइयों आप यहाँ पर इस शेयर प्रोफाइल के ऑप्शन पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर वो वाला ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएगा। एंड भाइयों अब मैं बताता हूँ कि जो ये लिखा हुआ है share your profile card, तो इसका मतलब है क्या। तो, तो भाइयों जैसे ही आप यहाँ पर इस सी your profile card के ऑप्शन पर क्लिक करोगे आप डायरेक्टली यहाँ पर इस तरीके से आ जाओगे। एंड भाइयों जैसे ही आप यहाँ पर कुछ इस तरीके से ऐसे करोगे तो यहाँ पर आपकी ये प्रोफाइल आ जाएगी। तो अब मैं आपको बताता हूँ कि आखिरकार इसका मतलब क्या है। तो भाइयों इसका मतलब यह है, सिंपली यहाँ पर आपका ये जो क्यू आर कोड है बनकर आ गया है। सिंपली इस वाले क्यू आर को यदि कोई दूसरा पर्सन स्कैन करता है तो भाइयों आपकी वो डायरेक्ट इंस्टाग्राम I D में आ जाएगा। एंड यहाँ पर ये आपकी मतलब कि इंस्टाग्राम आईडी का यूज़र नेम भी नीचे लिखा हुआ है। ऊपर यहाँ पर आपको दिख रहा होगा कि यहाँ पर भाइयों आपकी प्रोफाइल है एंड भाइयों यहाँ पर ये जो है आपका यूज़र नेम है एंड यहाँ पर ये पूरा अबाउट में लिखा हुआ है, जो भी है बायो में आपने लिखा हुआ होगा। सिंपली मान लो कि आपकी कोई शॉप है या फिर आप यदि अपनी प्रोफाइल का डिटेल्स यहाँ पर कहीं पर भी इसको लगाना चाहते हो तो यहाँ पर आपको इस डाउनलोड वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। इस डाउनलोड के ऑप्शन पर जैसे ही आप क्लिक करोगे तो यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, क्यूआर कोड प्रोफाइल इन्फो, यहाँ पर ये दो चीज़ें हैं। तो यदि आप क्यूआर कोड को डाउनलोड करना चाहते हो तो आपको क्यूआर कोड एंड यहाँ पर प्रोफाइल इन्फो के ऑप्शन पर क्लिक करके आप इस प्रोफाइल के फोटो को डाउनलोड कर सकते हो। जैसे कि यहाँ पर ये सेव हो चुका है। तो भाइयों यहाँ पर आप देख सकते हो कि इस गैलरी में कुछ इस तरीके से यहाँ पर ये सेव हो जाएगा। अब तो भाइयों अब यहाँ पर आप इसकी फ़ोटोकॉपी को भी निकलवा कर कहीं चिपका सकते हो यदि आपकी कोई शॉप वगैरह है। एंड भाइयों अब मैं थोड़ा यहाँ पर बैक कर देता हूँ। बैक करने के बाद यहाँ पर आपको ये ऑप्शन मिलेगा एडिट का, ऊपर पेंसिल, आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करते हो यहाँ पर ये ऑप्शन आपको दिखेगा चेंज बैकग्राउंड, तो सिंपली आपको इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपके सामने बहुत से फ़ोटो आ जाएंगे, आप यहाँ पर कोई भी फ़ोटो लगा सकते हो।
एग्जाम्पल के लिए भाइयों मैं यहाँ पर इस वाले फ़ोटो को सिलेक्ट कर लेता हूँ। फ़ोटो सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर ये नीचे लिखा हुआ है चेंजिंग बैकग्राउंड, तो यहाँ पर ये वाली लाइन जब पूरी हो जाएगी उसके बाद यहाँ पर आपका बैकग्राउंड भी चेंज हो जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हो कि पीछे का बैकग्राउंड यहाँ पर चेंज हो, हो चुका है एंड यहाँ पर एक क्यू आर कोड एंड यहाँ पर ये जो Rahul Tech Tips लिखा हुआ है ये आ गया। एंड भाई यदि आप यहाँ पर इसका कलर चेंज करना चाहते हो तो आपको ऊपर पेंसिल के ही ऑप्शन पर क्लिक करना है एंड यहाँ पर लिखा हुआ है चेंज कलर, आपको इस पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर आप इसका कलर भी चेंज कर सकते हो। यहाँ पर आपको दिख रहा होगा कि यहाँ पर ये चेंज हो रहा है। मैं ब्लैक कर देता हूँ तो यहाँ पर ये इस तरीके से ब्लैक हो गया है। सिंपली मैं डन के ऑप्शन पर क्लिक करता हूँ एंड फिर से यहाँ पर इस पेंसिल के ऑप्शन पर क्लिक कर देता हूँ एंड यहाँ मैं यहाँ से जो बैकग्राउंड अभी लगाया हुआ था उसको रिमूव कर देता हूँ। सिंपली मैंने रिमूव कर दिया। यहाँ पर आपको दिख रहा होगा कि कुछ इस तरीके से यहाँ पर आ चुका है। मैं कलर चेंज कर देता हूँ, इसका मैं दूसरा कलर कर देता हूँ जो पहले था इस तरीके से। डन के ऑप्शन पर क्लिक कर दिया। एंड भाई यहाँ पर भी आप कलर वगैरह चेंज कर सकते हो। जो मैंने अभी यहाँ पर आपको दिख रहा होगा कि पीछे में जो मैंने अभी कलर सेलेक्ट किया हुआ था यहाँ पर ऑरेंज है, उसी तरीके से यहाँ पर भी आपको दिख रहा होगा कि ऑरेंज कलर आ चुका है। अब सिंपली यहाँ पर आपको नीचे बहुत से ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पर आपको दिख रहा होगा कि यहाँ पर copy link, download, add story, WhatsApp, मतलब आप इसको कहीं पर भी शेयर कर सकते हो। मतलब भाइयों डायरेक्टली इस क्यूआर कोड को कोई स्कैन करके आपकी प्रोफाइल पर आ जाएगा, या फिर भाइयों आपका इस यूज़र नेम डायरेक्टली मतलब कि सर्च करके आपकी प्रोफाइल पर आ सकता है। एंड यहाँ से भाइयों लिंक भी आपकी मतलब जाएगी उसके पास, तो सिंपली वो लिंक पर क्लिक करके डायरेक्टली आपकी प्रोफाइल पर आ सकता है। तो इसका सीधा सा मतलब यही है। यदि आप यहाँ पर ऐड टू स्टोरी के ऑप्शन पर क्लिक करते हो तो भाइयों ये वाली चीज़ जो है वो आपकी मतलब कि यहाँ पर दो चीज़ें हैं कि आप अपने इस क्यूआर कोड को मतलब कि अपनी स्टोरी में लगाना चाहते हो, या फिर भाइयों जो ये प्रोफाइल वाला इन्फॉर्मेशन है ये वाला इसको आप लगाना चाहते हो। तो आप यहाँ पर दोनों में से एक को सिलेक्ट करना। सिलेक्ट करने के बाद जैसे ही आप इतना करोगे यहाँ पर भाइयों ये इस तरीके से आ जाएगा। अब सिंपली जैसे ही आप स्टोरी को लगा दोगे, लगाने के बाद सिंपली जो जब कोई आपकी स्टोरी देखेगा तो यहाँ पर ये ऑप्शन आएगा उसके पास व्यू ऑन प्रोफाइल, तो इस पर क्लिक करने के बाद आपकी स्टोरी कोई भी देख सकता है। तो भाइयों ये ऑप्शन काफ़ी अच्छा, मतलब अच्छा ऐड किया गया है। यदि आपको ये ऑप्शन अभी तक नहीं मिला है तो भाइयों आप एक बार यहाँ पर शेयर प्रोफाइल के ऑप्शन पर क्लिक करके देखना है। शेयर प्रोफाइल का ऑप्शन आपको नहीं मिलता है देखने को तो भाइयों आपको प्ले स्टोर ओपन कर लेना है एंड यहाँ पर आपको इंस्टाग्राम सर्च करना है। इंस्टाग्राम सर्च करने के बाद सिंपली यहाँ पर ये ऑप्शन होगा अपडेट का, आपको अपडेट करते रहना है। आपको भी ये ऑप्शन बहुत ही जल्द मिल जाएगा। भाइयों ये वाला ऑप्शन ज़्यादातर सभी लोगों को नहीं मिला है, कुछ ही लोगों को मिला है, धीरे धीरे करके सभी लोगों को मिल जाएगा। तो आपको ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत है नहीं, बस आपको इंस्टाग्राम को अपडेट करते रहना है। तो भाइयों यदि आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो यार प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, इस वीडियो को लाइक करना। तो यार तब तक के लिए बाय।